इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Quasi-Contracts क्या होते हैं और कौन-कौन से टाइप्स के होते हैं। इससे पहले देखो मैंने business law के और कई टॉपिक्स को कवर कर रखा है, अगर आप देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से जाके देख सकते हो। तो चलो इस वाले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Quasi-Contract देखो एक्चुअली में तो वो एक कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, वो बस एक ट्रांजैक्शन होती है दो लोगों के बीच में, ठीक है, जो कि लॉ उन पे कुछ ऑब्लिगेशंस इम्पोज कर देता है। लॉ की वजह से वो दो पार्टीज एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर जाती हैं, ठीक है, क्योंकि एक कॉन्ट्रैक्ट के वैलिड होने के लिए मैंने आपको बताया था बहुत सारे एसेंशियल्स होते हैं, तो Quasi-Contract में वो सारे एसेंशियल्स नहीं होते हैं, ठीक है, ना लीगैलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट होती है यहाँ पे, ना लॉफुल कंसिडरेशन होता है, ना ही यहाँ पे कैपेसिटी टू पार्टीज होती है, ना ही यहाँ पे देखो आपकी कंसिडरेशन होती है, ठीक है। जो लीगल आपके एक कॉन्ट्रैक्ट के होने के लिए, वैलिड होने के लिए जो भी सारे एसेंशियल्स मैंने बताए थे आपको एक वीडियो में, ठीक है, वो एसेंशियल्स इसमें नहीं प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, इसलिए एक कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, जस्ट एक ट्रांजेक्शन होती है। लेकिन फिर भी हम इसे एक कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे जो हमारा लॉ है वो कुछ ऑब्लिगेशंस को इम्पोज कर देता है दोनों पार्टीज़ के ऊपर, ठीक है। लॉ की वजह से वो लोग एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं, उसको हम Quasi-Contract बोलते हैं। एग्जाम्पल देती हूँ, उससे आपको ज़्यादा क्लियर होएगा, ठीक है। यहाँ पे एक पर्सन है राम, ठीक है, यहाँ पे एक पर्सन है श्याम। अब राम को लगता है ना कि उसने श्याम से पाँच हज़ार रुपये उधार ले रखे थे, ठीक है, उसको ऐसा लगता है कि उसने पैसे उधार ले रखे थे, एक्चुअली में उसने राम से सॉरी श्याम से कोई भी पैसे नहीं लिए थे, ठीक है। तो राम क्या करता है ना, एक दिन जाता है और जाके श्याम को पाँच हज़ार रुपये दे देता है, ठीक है, ये सोच के कि मैंने श्याम से पैसे लिए थे, लेकिन उसने तो ऐसे कुछ हुआ ही नहीं था, पैसे लिए ही नहीं थे श्याम से, ठीक है। तो यहाँ पे श्याम की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो राम को उसके पैसे वापस करे, ठीक है। यहाँ पे ये ज़रूरी हो जाता है यहाँ पे कि जो श्याम है वो राम के पैसे वापस कर दे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे उसने कभी भी पैसे नहीं दिए थे राम को, ठीक है। तो इसे हम लोग Quasi-Contract बोलते हैं, ठीक है। और एग्जांपल देते हैं, जैसे आप रास्ते में कहीं जा रहे हो, ठीक है, आपके आगे कोई पर्सन चल रहा था, आपने देखा उसके जेब से उसका फ़ोन गिर गया, ठीक है, तो यहाँ पे आप वो फ़ोन ले लेते हो और यहाँ पे देखो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप उस पर्सन को जाके और उसका फ़ोन वापस करो, ठीक है। तो ये भी एक Quasi-Contract होता है जहाँ पे देखो ना कोई ऑफर है ना कोई एक्सेप्टेंस है, कोई भी यहाँ पे वैलिड एसेंशियल्स नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्ट इसको माना जाता है, ठीक है। तो ये होता है आपका Quasi-Contracts. Quasi-Contracts आपके कई टाइप्स के होते हैं, ठीक है, जो कि आपके कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के सेक्शन 68 से 72 तक के बीच में दिए गए हैं, जिसमें सबसे फर्स्ट आता है आपका claim for necessaries supplied to a person incapable of contracting. ये आपका सेक्शन 68 के अंडर आता है, ठीक है, जिसमें ये बोला गया कि इनकैपेबल पर्सन देखो कौन होता है। इनकैपेबल पर्सन वो होता है जो कि कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने के लिए कैपेबल नहीं होता है। इनकैपेबल पर्सन कोई भी हो सकता है, आपका एक माइनर इनकैपेबल पर्सन होता है या फिर कोई इंसेन पर्सन है, मेंटली वो डिस्टर्ब है, ठीक है, वो इनकैपेबल होता है। तो ये लोग इनकैपेबल होते हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकते हैं, इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कभी भी नहीं माना जाता है। लेकिन अगर आपने इनकैपेबल पर्सन को कोई भी बेसिक नेसेसिटीज सप्लाइड करिए, बेसिक नेसेसिटीज़ क्या होती हैं आपकी, खाना पानी कपड़े वगैरह इस तरह की चीज़ें, ठीक है। कोई लग्जरी आइटम नहीं, लग्जरी आइटम आपका परफ्यूम्स वगैरह हो गई, कोई एप्पल का फ़ोन ले लिया आपने, ठीक है, ये आपके लग्जरी आइटम्स हैं। इन सारी चीज़ें नहीं, बेसिक नेसेसिटीज़ जो कि बिल्कुल ज़रूरी होती हैं लाइफ के लिए, ठीक है, वो चीज़ें अगर आपने किसी इनकैपेबल पर्सन को सप्लाई करी है, ठीक है, तो वो आपका यहाँ पे आप अपने पैसे जो है उस नेसेसिटीज़ के बदले उस कैप इनकैपेबल पर्सन से कभी भी नहीं ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप जो अपने पैसे हैं, जो क्लेम है आपका, वो उसकी प्रॉपर्टी से ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे वो पर्सन कभी भी लायबल नहीं होएगा आपको पैसे देने के लिए, लेकिन आप उसकी प्रॉपर्टी को बेच के या उसकी प्रॉपर्टी को यूज़ करके वहाँ से पैसे ले सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए एक पर्सन है यहाँ पे ए, एक है बी, ठीक है। तो बी यहाँ पे कोई माइनर है, माइनर आपका पता है ना 18 ईयर्स से कम का कोई बच्चा है, ठीक है। उसको आपने कुछ फूड सप्लाई करा, ठीक है, फूड सप्लाई करा, तो यहाँ पे वो माइनर कभी भी आपको पैसे देने के लिए लाइबल नहीं होएगा, लेकिन हाँ यहाँ पे आप उसकी प्रॉपर्टी को यूज़ करके उससे अपने पैसे ले सकते हो, ठीक है। तो ये एक Quasi-Contract होता है आपका, आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं आपका। नेक्स्ट आपका जो Quasi-Contract है वो देखो सेक्शन 69 के अंडर कवर होता है, जिसमें कि देखो कोई एक पर्सन किसी और पर्सन की पेमेंट कर देता है, ठीक है, जो कि किसी और को करनी थी लेकिन वो कर देता है उसके बदले पेमेंट। तो यहाँ पे जिसकी उसने पेमेंट करी है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसको पेमेंट वापस करे, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे ए और बी हैं, ठीक है, दोनों रूममेट्स हैं, दोनों एक साथ रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ए ने कुछ ऑनलाइन ऑर्डर करा था, कुछ भी गुड्स हो सकते हैं, ठीक है। ए ने कुछ ऑर्डर करा लेकिन वो अभी उस टाइम घर से बाहर था, ठीक है, वहाँ पे डिलीवरी वाला आ जाता है और यहाँ पे बी घर पे रहता है, ठीक है। तो ए बी को बोलता है तुम मेरे बदले अभी पैसे दे दो, मैं तुम्हें बाद में दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे बी जो है वो ए के बदले की पेमेंट कर देता है, ठीक है। अब आगे चल के यहाँ पे ए की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बी को वो पेमेंट वापस करे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पेमेंट ए को करनी थी। तो जब कोई पर्सन किसी के लिए पेमेंट करता है लॉफुली, ठीक है, मतलब वो लीगल हो, इलीगल चीज़ें ना हो यहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ पे सेकंड पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उसकी पेमेंट वापस करे। तो ये भी आपका एक Quasi-Contract होता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका obligation of person enjoying benefit of non gratuitous act. ये आपका सेक्शन 70 के अंडर कवर होता है, ठीक है। नॉन ग्रेचुइटियस एक्ट मतलब यहाँ पे आप किसी के लिए कोई ऐसा काम कर रहे हो जो कि आप फ्री में नहीं कर रहे हो, ठीक है, उसके बदले में आप कंसिडरेशन चाहते हो, ठीक है, वो आपका नॉन ग्रेचुइटियस एक्ट होता है, ठीक है। तो जब आप किसी के लिए ऐसा कुछ करते हो तो यहाँ पे उस पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उसके बदले में आपको पैसे या फिर जो भी कंसिडरेशन बनती है वो दे, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो आप कहीं जाते हो, ठीक है, वहाँ पे कोई पर्सन कुछ सेल कर रहा है, कुछ खाने की चीज़ है, ठीक है, तो वो आपको बोलता है ले लो यहाँ पे, तो वो देखो फ्री में नहीं दे रहा है आपको, वो यहाँ पे ग्रेचुइटियस एक्ट नहीं है, ठीक है, नॉन ग्रेचुइटियस एक्ट है, तो वो यहाँ पे आपको फ्री में नहीं दे रहा है, तो आप उसकी चीज़ लेते हो और खा लेते हो, ठीक है, जो भी थी वो, और यहाँ पे फिर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप उसको उसके बदले में पैसे दोगे, ठीक है।
तो ये आपका एक टाइप का Quasi-Contract होता है जहाँ पे ना कोई ऑफर है ना ही कोई एक्सेप्टेंस है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, जो भी आप एक्ट कर रहे हो ना वो ग्रेचुइटस नहीं होना चाहिए, मतलब फ्री में आप नहीं कर रहे हो तभी आप उस, उसके बदले में पैसे ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपका जो इंटेंशन है वो फ्री में कोई काम करने का, चैरिटी करने का, ठीक है, डोनेशन करने का नहीं होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हो। तो ये आपका एक टाइप का Quasi-Contract होता है। नेक्स्ट आता है आपका responsibility of finder of goods. ये आपका सेक्शन 71 के अंडर आता है, ठीक है, जिसमें आपको अगर कोई गुड्स मिलते हैं, कोई गुड्स का फाइंडर है, ठीक है, मतलब उसको कहीं वो गुड्स गिरे हुए मिल गए या कहीं छूट गए थे किसी के, ठीक है, वहाँ से उसने वो गुड्स लिए हैं, तो यहाँ पे उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उन गुड्स को जाके वापस उसको रिटर्न करे जिसके भी वो गुड्स थे, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि अभी मैं फ़ोन वाला एग्जाम्पल देती हूँ आपको एक, आप कहीं जा रहे हो, ठीक है, वहाँ पे किसी पर्सन का वॉलेट गिर गया या कोई फ़ोन गिर गया या उसकी कोई भी चीज़ गिर जाती है, ठीक है, आप देख लेते हो और वो फ़ोन उठा लेते हो, तो यहाँ पे आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप जाके और उसको वो फ़ोन या पैसे या जो भी चीज़ है वो वापस करो, ठीक है। तो ये भी एक टाइप का आपका Quasi-Contract होता है, ठीक है। और मोस्टली तो लोग ऐसा नहीं करते हैं, ठीक है, वो रख लेते हैं अपने आप ही, लेकिन यहाँ पे हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप जाके उसको वो सामान वापस करो, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका, ये लास्ट है आपका जो कि सेक्शन 72 के अंडर आता है, जिसमें कि देखो अगर आपने किसी को कोई पैसे दे दिए हैं गलती से या फिर कोई गुड्स डिलीवर कर दिए हैं गलती से या फिर प्रेशर में आके, ठीक है, या तो मिस्टेक से या तो कोअर्जन से, कोअर्जन मतलब कि प्रेशर में आके आपने किसी को कोई पैसे या फिर गुड्स दे दिए हैं, तो यहाँ पे उस पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है जिसको भी आपने वो पैसे या गुड्स दिए हैं वो आके आपको वापस करे, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो ए और बी दोनों पर्सन है, ठीक है, दोनों ने ना मिलके सी से पाँच हज़ार रुपये उधार ले रखे थे, ठीक है, ए और बी ने मिलके सी से पाँच हज़ार रुपये उधार लिए थे। तो यहाँ पे देखो ए क्या करता है ना, जाके वो पाँच हज़ार रुपये सी को वापस कर देता है और इस बात का पता अभी बी को नहीं होता है, ठीक है, ए ने अभी तक बी को नहीं बताया था। तो बी क्या करता है, बी किसी दिन जाता है और वो भी सी को पाँच हज़ार रुपये दे देता है, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने डबल डबल पैसे दे दिए ना, क्योंकि ए ने तो पहले ही पेमेंट कर दी थी। तो यहाँ पे देखो सी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बी को पाँच हज़ार रुपये वापस करे, ठीक है। तो ये आपका Quasi-Contract होता है। I hope आपको सारे टाइप्स के समझ में आ गए होंगे। किसी में कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नहीं तो Instagram पे डीएम कर सकते हो। Instagram का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना।